नमस्कार, मैं हूं प्रशांत शर्मा और आप देख रहे हैं वन इंडिया। न्यूज़ीलैंड में खेले गए भारत बनाम वेस्टइंडीज के बीच महिला विश्व कप में भारतीय टीम ने वेस्टइंडीज को 155 रनों से हराकर इस विश्व कप में अपनी दूसरी जीत दर्ज कर ली है। भारत ने इस मैच में पहले बल्लेबाजी करते हुए शानदार 317 रन बनाए, जिसके जवाब में वेस्टइंडीज की टीम कुल एक सौ बासठ रनों पर ऑल आउट हो गई। भारत के लिए आज Mandhana और Harmanpreet ने शतक जड़ते हुए शानदार पारी खेली और भारत को पहली बार विश्व कप में 300 के आंकड़े के पार पहुंचाया। लेकिन आज जिस तरह से भारतीय गेंदबाजों ने गेंदबाजी की, वो इस मुकाबले की जान रही। बता दें कि 318 रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी वेस्टइंडीज की टीम की शुरुआत आज धमाकेदार रही, जहां वेस्टइंडीज ने 12 ओवर तक 100 रन पूरे किए, जहां उन्होंने एक भी विकेट नहीं गंवाई थी। एक समय ऐसा लग रहा था कि शायद आज फिर भारतीय टीम बड़ा टोटल डिफेंड करने में नाकामयाब रहेगी, लेकिन फिर वो हुआ जिसकी उम्मीद किसी को भी नहीं थी। तेरहवें ओवर में गेंदबाजी करने उतरी Sneh Rana ने भारत को डॉट इन के रूप में पहली सफलता दिलाई, लेकिन इसके बाद भारतीय गेंदबाजों ने वेस्टइंडीज के बल्लेबाजों को टिकने का मौका ही नहीं दिया, क्योंकि इसके बाद भारत ने एक के बाद एक विकेट अपने नाम किए। भारत को जहां पहला विकेट 100 रनों पर मिला, तो वहीं भारत ने इसके बाद वेस्टइंडीज की पूरी टीम को महज एक सौ बासठ रनों पर ही ऑल आउट कर दिया। वेस्टइंडीज ने आखिरी बासठ रनों पर ही अपने पूरे 10 विकेट गंवा दिए। गेंदबाजों में भारत के लिए Sneh Rana का जलवा देखने को मिला, जिन्होंने 9.3 ओवर में मात्र 22 रन देकर 3 विकेट हासिल किए। इस वक्त भारतीय टीम विश्व कप में मजबूत परिस्थितियों में पहुंच चुकी है और अब भारत को अब अपना अगला मुकाबला इंग्लैंड के साथ खेलना है, जहां भारतीय टीम से बेहतर खेल की भी उम्मीद की जाएगी। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया के साथ।